वेल्कम बैक नाजीन अच्छा यह बताईए मारवी के यह कहा जाता था सी की दिहाई के बाद के एक इंटरनेशनल जिहाद इंकॉर्परेटिट सेट अप वह था जिसमें साओधी रेविया भी था एजब भी था इंगलेंड भी था जाहर है अमरीका वस लीडिंग अब लगता है कि इंटरनेशनल जिहाद रोल बैक एक शुरू हुआ हुआ है तो यह जो दोनों मुमालिक हैं की बात सुनें जो अभी पिछले दो दिनों में यह बाते होती हैं साओधी रेविया में वेदर इटस इनकी अपनी स्पीच मन मोहन सिंग साब की जो इनों ने वह शूरा में दी चाहे जो इनकी जॉइन डेक्लिरेशन आई है चाहे जो इंटर्व्यूज दोनों ने प्रेस को दी हैं तो यह बड़ा एक क्लियर कट कॉमन गोल है दोनों का कि जो मिलिटनसी है और जिहाद एक्स्ट्रीमिसम उसको खतम किया जाए तो यह तो एक मेजर लिंक बनता है दोनों मेजर लिंक है और यह सारी डेक्लिरेशन आपने सही का आया है कि टेरिरिजम पे एंफसिस बह रहा है बिकॉस अफ अधर पीपल्स फंडिंग तो बात्सारी आती यह तो बातचीत चल रही है उसका नेगटिव फॉल आउट पाकिसान पे कैसे आता है और किस तरह से उसको प्रजेक्ट किया जाता है मेरा मसला कुछ जो इस पूरे सिचुएशन में यह है कि जुस तरह से इंडिया उसको प्रोजेक्ट करेगा वैस्ट में इस रेलेशनश्यप इस नई स्रटीजिक रेलेशनश्शिप को उसका फॉल आट पाकिसान पर आगह तो पाकिसान को मैनेज करना पडेगा पाकिसान अगर मैनेज नहीं करा रहा तो फिर पाकिसान सही एख स्थरन !" पॉ लाए जब टेरर की बात आती है तो इंडिया के सफ एक ही टागिट होता है को हजार टागिट तो नहीं होते हैं इंडिया के टेरर पर्सपेक्टिफ से अरिख फात्मी सब जब is right. In fact, पहली बात तो यह है कि फुल कॉम्पिलिमेंट्स to the foreign secretary. He did an excellent job in Delhi. There is no doubt about it. दूसरी बात यह है कि मैंने भी लिखा था अपने आर्टिकल में और दूसरों ने भी point out किया है कि टेरिजम और issue of कश्मीर में एक intrinsic linkage है. terrorism इस खिते में आती ही नहीं अगर हिंदोस्तान इस किस्म की oppressive policy और occupation कश्मीर का नहीं करता. अब हमें जरूरत है कि हम जरा सा अपनी diplomacy में जरा assertiveness विलाएंगे. हर वक्त defensive हर वक्त defensive की जरूरत नहीं हिंदोस्तान की जो terrorist activity है including in कश्मीर, including in बलुचस्तान, उसको हम forcefully नहीं बड़े apologetically हम present करते हैं. अगर जैसे Americans आते हैं वो हमसे कहते हैं कि भाई अगर हिंदोस्तान के खिलाफ आपको शिकायत है तो क्यों नहीं आप evidence देते हैं? हम दिया करें. और सौदी अरेवियास को भी बताना चाहिए कि आप इनके साथ agreement कर रहे हैं, आपको इस चीज़ का अंदाज है कि हिंदोस्तान के अंदर खुद जो है हिंदोस्तान involved है terrorist activities में. तो आप किसके साथ cooperation कर रहे हैं? किसके साथ आप कर रहे हैं? क्योंके terrorism she is right. terrorism is a stick जो हर मुलक इस्तामाल करना चाहता है जब इस्तामाल करता है, तो उसका unsaid object ये target पाकिस्तान है. So we have to be rather assertive in making our claims कि हम internally terrorism के खिलाफ हैं, मगर externally जो दूसरे actors इस खिते में हैं, उन पर भी दुन्या को focus करना चाहिए. मेरा एक इसी से linked सवाल है, मिनिस्टर साफ से, इसी से linked कि जब बात आती है assertiveness की, जब हम बार बार Parliament में पूछ चुके हैं और प्राइम मिनिस्टर ने का है कि हम देंगे evidence अपनी timing से और अपनी वक्त से और अपनी जगा and place and everything, तो हमें बता दिया जाए कि कब आप देंगे इंडिया के खिलाफ internationally evidence कि वो आपकी interference कर रहा है क्योंकि जब तक आप guns उस तरफ नहीं पॉइंट करेंगे, उससे पहले सारे guns आपकी तरफ ही पॉइंट होते जाएंगे. इमार जी, बिलकुल इनके मारवी की concerns हैं, बिलकुल सही है, मैं ये गुजारश करूँ करूँ है, कि आप evidence नहीं, concerns है कि कब होंगे, he wants to know, तो वो मैं clarify कर दो, उसमें ये है कि जहां तक कि इंडिया के साथ तालग है, तो initially कोशिश यही थी के composite dialogue हो, वो across the table बैठें, और जो जो जॉइंट anti-terror mechanism है, वो revive हो, तो उसमें share की जाए, लेकिन वो गर नहीं होता, अब भी जो strategic dialogue होगा, पाकिस्तान और यूएस का, यहां से शावामूद कुरेशी साब हैड करेंगे, वहां से हिलरी क्लिंटन हैड करेंगी, और उसमें army chief, probably not army chief, डीजी, आएस, यह लोग होंगे, और वो सारी चीज़ें most likely share की जाएंगे, अब हम तो सुनते हैं कि अभी भी काहर बकाहर शेयर करते रहते हैं, लेकिन यह शेयर की जाती हैं, यह मगर substantial उसमें मज़ीद वो चीज़ शेयर की जाएंगे, अच्छा तो यह जो साओधी अरेबिया और हिंदुस्तान के दरम्यान एक जो statement उन्होंने आगे लेके आए, इस वक्त, उसमें कोई कश्मीर का mention नहीं, साओधी किसी भी साओधी official ने कश्मीर का जिकर नहीं किया, तो आप क्या समझते हैं, as a representative of this government के कश्मीर पर साओधी अरेबिया की policy तबदील हो गए? यह भी मैं आज तो comment नहीं कर सकता because यह भी आज कल की occurrence है, यानि के कोई time अगर ज़्यादा होता तो उस पर आप लोगों ने कोई बातचीत नहीं की तो उस पर अभी it will take some time और definitely अगर जब कश्मीर का जिकर नहीं हुआ तो उसमें concern तो है मेरा एक और concern है, मेरा concern एक और है कश्मीर के लावा composite dialogue पे क्या आपने बातचीत की थी साओधी एरेबिया के साथ कि जी आपके पास इंडिया आने लगा है, आप composite dialogue को पुश करें, कश्मीर के साथ साथ, दूसरे जो हमारे मसले हैं, क्यूंकि अब तो वो एक किसम की बन रही है, वो एकसेप्ट कर रहे हैं कि कोई शायद कोई इंडिया के साथ कोई और मुल्क बातचीत इंटर लॉक्यूटर के फॉर्म में कर सकता है, कौन एकसेप्ट कर रहा है, एक तरह से acceptable एक किसम से बनी गिया है, पुश किया था साओधी अरेबिया के साथ, क्यूंकि यह एक हम हमार भी कह रही हैं कि उन्होंने एक चीज़ मानी है, वो शेशी तरूर साभ जो इंडिया के मिनिस्टर आप स्टेट, उन्होंने एक स्टेटमन्ट दी थी, जिस पे पबलिक की तरफ से फ्लैक भी आया, तो थोड़ा से नहोंने बैक ट्रैक करना पड़ा ही, सैट कि मैंने यह नहीं कहा कि they'll have influence over us, but it seeks Saudi's accord in persuading, clear statement, फिर यह है, कि not only Saudi Arabia, USA, UK, EU countries है, जिसके साथ होता है, उसमें हमारा stance जही होता है, कि सिर्फ जो, देखे ना, foreign secretary साब गए, आपके talks हुई, मकसद था कि तोड़ी सी वो breaking the ice हो, and it may lead to some, मैं गुदारिश करना, एक से, composite dialogue वाला जो है, हर forum पर जो हम बात करते हैं, वो यह होती है, कि eventually आप prevail उन पर यही करें, कि composite dialogue जो है, आप कहरें कि साथी अरेबिया से बाती, फात्मी साथ यह बताईए कि कश्मीर के बारे में कुछ नहीं कहा गया, साथी अरेबिया से, तो यह should be take this serious, no, it's too late, यह पहले करन का खास कि अगर दोस मुलक में कोई major visit हो रही है, तो हम उन्हें sensitize करते हैं, और प्रेजिडंट के लेवल पर यह प्राइम इनिस्टर के लेवल पर खत जाता है, कि आप कहा फला शक्स आ रहा है, आप उससे Allah के वास्ते, फला फला हमारे core issues का जिकर कीज़, जी Allah के वास्ते, क्योंकि साओधी अरेविया में तो और आप उबामा के वास्ते तो नहीं कर सकते हैं, अपनी relationship के वास्ते भी कर सकते हैं, आज चीज़ पे अल्दा को क्यों नहीं चले हैं, चलिए, आपकी view है, हम उसे respect करते हैं, हम तो लाते हैं, अच्छा, anyway, तो हर issues पर sensitize किया जाता है, always यह practice है, हर जमाने में, हर regime में, तो अगर हमने किया था उन्हें और उन्हें नहीं किया, तो गलत है, और अगर हमने नहीं किया, तो यह हमारी failure है, कश्मीर पर, dialogue पर, हिंदुस्तान पर तो बहुत जरूरी था, and I'm sure, ministers I may not want to tell us, but high level पर खद जाना थाई, जरूरत हो, तो special NY क के हुकूमत को बताए जाए, कि आप ये इशू समारे, ब्रेक से पहले वास एक, ये बताईएगा, कि आप ये कह सकते हैं, on record कि कोई गया था, envoy, या special khat कोई गया था, सवधियरे भी, या call, phone call, हाँ या ना में कहिए, या phone call, हाँ या ना तो मैं नहीं कहने लगा, तो नहीं होती हैं, ये हुई होगी चीज़, ना जी इस पॉइंट पर ब्रेक लेते हैं, और फिर अगले सेग्मेंट में बात करते हैं, कि पाकिस्तान और साओधी अरेविया के तालुकात कैसे रहें, और उन तालुकात के नतीजे में, क्या पाकिस्तान को ज्यादा होनी चाही थी साओधी अरेविया से या नहीं, एक ब्रेक के बाद.